भोजपुरी क्वीन और बिहार की शेरनी Akshra singh को एक बार फिर धमकी मिलने लगी है। उनकी जिंदगी में एक बार फिर से भूचाल आ गया है। सोशल मीडिया पर उनकी जिंदगी तबाह करने की धमकी मिलना एक बार फिर से शुरू हो गया है। लोग उनको टैग करके नंगा दौड़ाने की बात कर रहे हैं और वहीं भोजपुरी सुपरस्टार Pawan Singh का नाम लेने से मना भी कर रहे हैं। और ये सब करने वाले लोग कोई और नहीं बल्कि भोजपुरी पावर स्टार Pawan Singh के फैन हैं। भोजपुरी क्वीन Akshra singh का विवाद कभी शांत होने का नाम ही नहीं लेता है। Akshra singh किसी न किसी कारण से सोशल मीडिया पर कंट्रोवर्सी में बनी रहती हैं। उनका एक विवाद शांत होता ही नहीं है कि दूसरा शुरू हो जाता है। अभी कुछ दिन पहले ही सोशल मीडिया पर Akshra singh को इसलिए ट्रोल किया जा रहा था क्योंकि Akshra singh से एक पत्रकार ने Pawan Singh से जुड़ा एक सवाल किया था जिस पर Akshra singh भड़क गई थी और उससे बाद में निपटने की कही थी। लेकिन इस बार फिर अपने बयान की वजह से Akshra singh अपने लिए मुसीबत मोल ली है। अक्षरा को फिर से डराया धमकाया जा रहा है, उनके लिए हेहर और भगौड़ा जैसा अपशब्द बोला जा रहा है। यानी Akshra singh की परेशानी की बात करें तो भोजपुरी एक्ट्रेस Akshra singh के साथ वही सब होने लगा है जो आज से तीन चार साल पहले होता था। ऐसे में Akshra singh को Pawan Singh के फैन द्वारा धमकी दी जा रही है, उनको फिर से जानबूझकर परेशान किया जा रहा है। और ये सब एक बार फिर से क्यों होने लगा है, क्यों Pawan Singh के फैन फिर से उनके पीछे पड़ गए हैं, भोजपुरी की महंगी और खूबसूरत अदाकारा को सड़क पर नंगे दौड़ाने की बात क्यों हो रही है, ये सब हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. आपको बता दें कि भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के दिग्गज कलाकारों में शामिल आनंद मोहन कपिल शर्मा शो की तर्ज पर गोलगप्पा के गपशप लेकर आए हैं। बताया जा रहा है कि शो का मकसद अश्लीलता को दूर करना है। वहीं आपको बता दें कि आनंद मोहन अपने कॉमेडी शो गोलगप्पा के गपशप में एक फूल वाले का किरदार निभा रहे हैं। शो में लिफिंटिस बाबा नाम के इस कैरेक्टर के साथ हर गेस्ट मजा करते दिखाई देंगे। वहीं आनंद मोहन ने बताया कि ये शो परिवार के साथ देखा जा सकता है। ये भोजपुरी का पारिवारिक शो है जो हर शनिवार को गोलगप्पा एंटरटेनमेंट चैनल पर देखने को मिलेगा। इसमें भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़े हर स्टार भाग लेंगे। ऐसे में चौदह जनवरी यानी बीते शनिवार को ये शो गोलगप्पा एंटरटेनमेंट के यूट्यूब चैनल पर देखने को मिला, जो कि एक नया चैनल है जिस पर अब तक सात सौ सब्सक्राइबर्स हैं। वहीं इस शो के पहले एपिसोड की पहली गेस्ट भोजपुरी क्वीन Akshra singh थी और इस नए शो गोलगप्पा के गपशप के होस्ट थे पवन तिवारी। इस शो में Akshra singh का आना और पवन तिवारी का Akshra singh से Pawan Singh से जुड़े कुछ सवाल पूछना और उस पर Akshra singh ने जो जवाब दिया उससे सच में भोजपुरी इंडस्ट्री और सोशल मीडिया पर एक सुनामी की लहर दौड़ गई है। हुआ ये था कि शो में पवन तिवारी भोजपुरी हीरोइन Akshra singh से उनके फिल्मी करियर की बात कर रहे थे। इसी बीच मौका देखते ही पवन तिवारी ने Akshra singh से Pawan Singh से जुड़े कुछ तीखे सवाल पूछ दिए जो Akshra singh को मिर्ची की तरह लग गए। पवन तिवारी ने Akshra singh से पूछा कि राउर नाम पास्ट में Pawan Singh से जुड़ल रहे, एह पर राउर का कहब।
इस पर अक्षरा सिंह जवाब देते हुए कहती हैं कि कौन पवन सिंह, ये कौन है हम तो जानते ही नहीं हैं। यानी जिस अक्षरा सिंह का दिल कभी पवन सिंह के लिए धड़कता था, अक्षरा सिंह और पवन सिंह की जोड़ी भोजपुरी की नंबर वन जोड़ी मानी जाती थी, जो कभी एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे। जिस अक्षरा सिंह को भोजपुरी सुपरस्टार से एक वक्त में प्यार था, वही अक्षरा सिंह पवन सिंह को आज पहचानने से इंकार कर देती हैं। और इतना ही नहीं, अक्षरा सिंह कहती हैं कि उस इंसान का नाम ही क्यों लेना जिसका नाम लेने से मेरा और आपका दिन खराब हो जाए। यानी पवन सिंह को सबसे ज्यादा प्यार करने वाली अक्षरा सिंह पवन सिंह से आज इतना नफरत करने लगी हैं कि वो उनका नाम भी नहीं सुनना चाहती हैं। अक्षरा सिंह ने बस इतना ही कहा कि पवन सिंह के फैन को ये बात रास नहीं आई। उसके बाद से ही सोशल मीडिया पर एक बार फिर से कोल्ड वार शुरू हो गया। अक्षरा सिंह एक बार फिर कंट्रोवर्सी में आ गई हैं, लोग उनको जमकर ट्रोल करने लगे हैं। पिछले दो दिन से ये सब चल ही रहा था कि अक्षरा सिंह ने अपने सोशल मीडिया पर एक धमकी भरा स्क्रीनशॉट शेयर किया, जिसमें लिखा था कि क्यों अपनी अच्छी खासी जिंदगी तबाह करना चाहती हो, भैया के बारे में कहीं बात मत करना वरना नजर नहीं आओगी। ब्रैकेट में लिखा था रिप्लाई इन योर इंटरव्यू, ज्यादा उड़ोगी तो नंगा करके दौड़ा दी जाओगी। अभी तो बिना स्कूटी के भागना पड़ रहा है ना, कहीं का इज्जत नहीं रह गया है, हेहर थेथर भाग पराए हो गई बात तोर जिंदगी, कचड़ा सिंह। आपको बता दें कि अक्षरा सिंह को धमकी देने वाला ये आदमी पवन का फैन लग रहा है, जिसका यूजर नेम बिहारी सेरा ट्रिपल नाइन है। उसके बाद अक्षरा सिंह भी इस आदमी का स्क्रीनशॉट अपने सोशल मीडिया पर डालती हैं और लिखती हैं कि डरती तो किसी के बाबूजी से भी नहीं, और आगे लिखती हैं कि हमारे जितने भी परिवार सोशल मीडिया पर हैं, हम आप सबसे कहना चाहते हैं कि आप लोग ही बताएं कि क्या हम इन टुच्चे लोगों की गीदड़ भभकियों की जवाब इन्हीं लोगों की तरह ऐसे ही अपभ्रंश भाषा के साथ दें, या फिर एक लड़की होने का गौरवान्वित मर्यादा का ख्याल करते हुए इनको इनके ही हाल पर छोड़ दें। यह सब देखकर लग रहा है कि पवन अक्षरा का बंद हो चुका विवाद एक बार फिर से शुरू हो चुका है। भोजपुरी इंडस्ट्री का माहौल पूरा गर्म हो चुका है। अब देखना यह है कि कंट्रोवर्सी का ये लम्हा कितना दूर जाने वाला है। इन सब बातों पर पवन सिंह का क्या रिएक्शन आएगा, क्या पवन सिंह के भोजपुरिया फैन फिर से कोई बवाल करेंगे या हर बार की तरह इस बार भी पवन सिंह इस बात को इग्नोर कर देंगे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।